gumla में एक ओर सरकार जंगल को बचाने और संरक्षण को लेकर लगातार सरकार और प्रशासन लोगों को जागरूक कर जंगल और पर्यावरण को लेकर जागरूक भी किया जाता है। वहीं दूसरी ओर लकड़ी माफिया की मनमानी की सिर चढ़कर बोल रहा है। जंगल और पर्यावरण को बचाए रखने के लिए सरकार ने लोगों को उज्जवल योजना के तहत रसोई गैस का लाभ गांव और शहर के लोगों को भी मिला है। वहीं दूसरी ओर अवैध रूप से जंगल की लकड़ी को काट कर लकड़ी माफिया जंगल को वीरान करने में लगी है। वनों की लगातार कटाई से वन एवं पर्यावरण प्राकृतिक से खिलवाड़ किया जा रहा है। वहीं भारी मात्रा में लकड़ी काटकर ऊंचे स्तर और बड़े शहरों में लकड़ी की खरीद बिक्री किया जाता है। जैसा कि तस्वीर में साफ तौर पर देखा जा सकता है, लकड़ी माफिया किस तरह से लकड़ी की ढुलाई कर रहे हैं, लेकिन वन अधिकारी तमाशबीन बनी है। वन प्रशासन फिलहाल रोकथाम के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया है, जिससे वन की कटाई पर सीधा रोक लगाया जा सके। मामला जिला मुख्यालय से सटे तेलगांव, बांसडीह, पतगच्छा, उरुबर्डी और अन्य सीमा पर सटे जंगल की है, जहां लकड़ी माफियाओं का आतंक जारी है। आसपास के जंगलों में अवैध तरीके से लकड़ी को काटकर लकड़ी माफिया भारी मात्रा में लकड़ी की तस्करी किया जा रहा है। हालांकि देखा जाए तो ये क्षेत्र नक्सल प्रभावित क्षेत्र भी है और ये जंगल का सीमावर्ती क्षेत्र नक्सली का सेफ जोन भी माना जाता है। घना जंगल होने के कारण नक्सली गतिविधि भी अक्सर देखने को मिलता है। पुलिस मोमेंट्स को देखते हुए और वन माफिया अवैध रूप से लकड़ी की तस्करी से जंगल की सुरक्षा मद्देनजर पूर्व में जंगल में नक्सली ने आईडी प्लान भी किया था, जिसमें सीमावर्ती जंगल में सर्च अभियान के दौरान सीआरपीएफ के जवान आईडी बम की चपेट में आ गया था, जिसमें जवान गंभीर रूप से घायल भी हो गए थे। दूसरी घटना में मवेशी को चराने के लिए गए ग्रामीण युवक भी आईडी की चपेट में आने से गंभीर घायल हो गए थे। दूसरी घटना में मवेशी को चराने के लिए गए ग्रामीण युवक भी आईडी की चपेट में आने से गंभीर घायल हो गए थे। हालांकि नक्सली ने फरमान जारी कर जंगल में किसी भी ग्रामीण को या लकड़ी माफिया को घुसने की सख्त मनाही है, लेकिन लकड़ी माफिया बिना आईडी बम की परवाह किए लकड़ी की अवैध तस्करी के लिए जा रहे हैं। लेकिन लकड़ी माफिया बिना आईडी बम की परवाह किए लकड़ी की अवैध तस्करी की जा रही है। gumla से अजीत सोनी की रिपोर्ट।